Hello everyone, welcome to success with Rai academy. Current affairs current affairs में आज हम 25 नवंबर 2021 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में उन सभी क्वेश्चंस को लिया गया है जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। हर क्वेश्चन के साथ आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी बताए जाएंगे जिसे आप चाहें तो नोट कर सकते हैं। जैसे अगर किसी राज्य का नाम आता है तो उसके मुख्यमंत्री, गवर्नर और कैपिटल के बारे में बताया जाएगा, और अगर किसी देश का नाम आता है तो उसके प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर, कैपिटल, करेंसी के बारे में बताया जाएगा। तो ये जितने फैक्ट्स होते हैं वो बैंकिंग एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, साथ ही एसएससी के लिए। तो आप इसे नोट करते हुए चलिएगा और इस पूरे वीडियो का, इन क्वेश्चंस का PDF आपको हमारे Telegram channel success with Rai academy से मिल जाएगा। आप उसे वहां से डाउनलोड कर सकते हैं और प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन हम ले रहे हैं, पहला क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य को देश का सर्वश्रेष्ठ समुद्री राज्य का पुरस्कार प्रदान किया गया है? इसका राइट आंसर होगा बी ऑप्शन, आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश को जो सर्वश्रेष्ठ समुद्री राज्य का पुरस्कार प्रदान किया गया है। केंद्र सरकार ने तेलंगाना को अंतर्देशीय मत्स्य पालन में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य, जबकि आंध्र प्रदेश को देश का सर्वश्रेष्ठ समुद्री राज्य घोषित किया है। उड़ीसा के बालासोर को सर्वश्रेष्ठ समुद्री जिले, जबकि मध्य प्रदेश के बालाघाट को अंतर्देशीय मत्स्य पालन में सर्वश्रेष्ठ जिले का पुरस्कार दिया गया है। इस क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ पहाड़ी और पूर्वोत्तर राज्य का पुरस्कार त्रिपुरा को दिया गया है। असम के बोंगावई को इस श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ जिले का पुरस्कार दिया गया है। तो ये इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे। अब हम जानते हैं आंध्र प्रदेश के बारे में। आंध्र प्रदेश जिसके मुख्यमंत्री हैं वाई एस जगन मोहन रेड्डी, यहाँ के गवर्नर हैं विश्वभूषण हरिश्चंद्र और यहाँ की कैपिटल अभी हैदराबाद है, जो आगे चलकर अमरावती हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सूडान में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर होगा second option B S Mubarak. B S Mubarak को सूडान में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। विदेश मंत्रालय ने यह जानकारी दी है। विदेश मंत्रालय के बयान के अनुसार वर्ष 2001 बैच के भारतीय विदेश सेवा के अधिकारी मुबारक अभी ग्वाटेमाला में भारत के राजदूत के रूप में कार्य कर रहे हैं। इसमें कहा गया है कि मुबारक को सूडान में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। वे जल्द ही कार्यभार संभालेंगे। तो सूडान में भारत के अगले राजदूत कौन हैं? बी एस मुबारक।
अब यहाँ पर सूडान कंट्री कंट्री के बारे में हम जान लेते हैं। यहाँ की कैपिटल है खार्तूम, खारतुम यहाँ की कैपिटल है। करेंसी है यहाँ की सूडानी पाउंड। यहाँ के राष्ट्रपति हैं अहमद अवाद अल्बन ऑफ, यहाँ के राष्ट्रपति हैं। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश सरकार ने पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखने की घोषणा की है? इसका राइट आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन टंट्या मामा। मध्य प्रदेश में भोपाल के हबीबगंज रेलवे स्टेशन के बाद अब एक और रेलवे स्टेशन का नाम बदला जाएगा। सूबे के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने घोषणा की है कि इंदौर के पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर टांट्या मामा रेलवे स्टेशन किया जाएगा। जानकारों का कहना है कि टांट्या भील का जन्म खंडवा जिले की पधाना तहसील में साल 1842 में हुआ था। पिता भाव सिंह ने टांट्या को लाठी और तीर कमान चलाने का हुनर सिखाया। टांट्या ने धनुष बाण के साथ लाठी चलाने और गोफन कला में इतनी निपुणता हासिल कर ली थी कि उनकी चर्चा होने लगी। तो इसका राइट आंसर होगा टांट्या मामा। अब यहाँ पर मध्य प्रदेश स्टेट की बात हो रही है तो मुख्यमंत्री आपको आंसर में ही पता चल गया, शिवराज सिंह चौहान। यहाँ के गवर्नर हैं मंगू भाई सी पटेल और यहाँ की कैपिटल है भोपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाकिस्तान ने अमेरिका में अपना नया राजदूत किसे नियुक्त किया है? इसका राइट आंसर होगा थर्ड ऑप्शन मसूद खान। पाकिस्तान ने आतंकियों से करीबी संबंध रखने वाले मसूद खान को अमेरिका में अपना नया राजदूत नियुक्त करने की घोषणा की है। यह फैसला पाक सरकार पर कट्टरपंथी इस्लामिक और आतंकी संगठनों के गहरे प्रभाव को दर्शाता है। मसूद खान हिजबुल मुजाहिदीन जैसे आतंकी संगठनों का सक्रिय समर्थक है, जिसे 2017 में ट्रंप प्रशासन ने आतंकवादी संगठन घोषित किया था। तो पाकिस्तान ने अमेरिका में किसे अपना राजदूत नियुक्त किया है? मसूद खान को। यहाँ पर दो देशों की बात हो रही है। पाकिस्तान जो भारत का पड़ोसी देश है, इस्लामाबाद यहाँ की कैपिटल है, करेंसी है रुपया और यहाँ के प्रधानमंत्री हैं इमरान खान। अमेरिका जिसकी कैपिटल है वाशिंगटन डीसी, करेंसी है डॉलर और राष्ट्रपति हैं जो बाइडेन, जो कि छियालीसवें क्रम के अमेरिका के राष्ट्रपति हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। केंद्रीय रेल मंत्री ने देश की सांस्कृतिक विरासत के दर्शन के लिए किन ट्रेनों को चलाने की घोषणा की है? इसका राइट आंसर होगा fourth option Bharat Gaurav train. तो सबसे पहले आपको केंद्रीय रेल मंत्री का नाम पता होना चाहिए। भारत में, भारत के रेल मंत्री हैं अश्विनी वैष्णव।
तो जो रेल मंत्री हैं अश्विनी वैष्णव ने रेल यात्रियों को नई सौगात दी है। भारतीय रेल यात्री और माल ढुलाई खंड के बाद पर्यटन के लिए ट्रेनों का तीसरा खंड भारत गौरव ट्रेन शुरू करेगा। रेल मंत्री ने बताया कि भारत गौरव ट्रेन की सांस्कृतिक विरासत को प्रदर्शित करने वाली थीम पर आधारित होगी। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने इंडियन रेलवे के पैसेंजर और फ्रंट वर्टिकल के बाद टूरिज्म सेगमेंट का ऐलान किया है और इसके लिए लगभग 190 ट्रेनों के आवंटन यानी कि उसको चलाने की घोषणा की गई है। नेक्स्ट है, नासा का लेजर संचार रिले प्रदर्शन किस तारीख को लॉन्च किया जाएगा? इसका राइट आंसर होगा थर्ड ऑप्शन 4 दिसंबर 2021 को। सबसे पहले क्वेश्चन में आया है नासा, तो सबसे पहले हम नासा के बारे में जान लेते हैं, उसके बारे में डिटेल देखेंगे। नासा जिसका फुल फॉर्म है National Aeronautics and Space Administration, फिर से सुन लीजिए, National Aeronautics and Space Administration. ये अमेरिकी गवर्नमेंट की एक शाखा है, यानी कि यूएसए गवर्नमेंट की एक शाखा है, जिसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है। इसके जो अध्यक्ष हैं वो हैं जिम ब्रिडेनस्टाइन। इस नासा के वर्तमान अध्यक्ष हैं जिम ब्रिडेनस्टाइन। और नासा का मोटो वाक्य है for the benefit of all, for the benefit of all. अब क्वेश्चन के बारे में जान लेते हैं डिटेल कि नासा का लेजर संचार रिले प्रदर्शन यानी कि एलसीआरडी दो साल की देरी के बाद 4 दिसंबर 2021 को लॉन्च किया जाएगा। इसे रक्षा विभाग द्वारा space test programme satellite mission के दौरान United Launch Alliance Atlas V rocket पर अंतरिक्ष में लॉन्च किया जाएगा। इस मिशन को फ्लोरिडा के Cape Canaveral Space Force Station में लॉन्च किया जाएगा। यह आर्टेमिस मानवयुक्त चंद्रमा लैंडिंग मिशन को लाभान्वित करेगा, जिसे वर्ष 2025 में लॉन्च किया जाना है। इस लेजर मिशन की योजना को वर्ष 2011 में मंजूरी दी गई थी। तो ये इस क्वेश्चन की डिटेल थी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएई के साथ किन दो देशों ने जलवायु संकट से निपटने के लिए क्षेत्रीय सहयोग पर अपनी सहमति जताई है? इसका राइट आंसर होगा जॉर्डन और इजराइल, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन। अभी हाल ही में इजराइल, जॉर्डन और यूएई के बीच अपने क्षेत्र में उत्पन्न होने वाले जलवायु संकट से निपटने के लिए परस्पर क्षेत्रीय सहयोग के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं। इस समझौते के तहत हरित ऊर्जा विकल्पों को अपनाने पर जोर दिया जाएगा। इजराइल के ऊर्जा मंत्रालय ने अपने एक बयान में कहा है कि इजराइल, जॉर्डन और संयुक्त अरब अमीरात ने जलवायु संकट के खिलाफ लड़ाई में क्षेत्रीय सहयोग के लिए एक ऐतिहासिक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। यह समझौता जलवायु संकट की चुनौतियों के साथ-साथ इस क्षेत्र में ऊर्जा सुरक्षा और पानी की आपूर्ति के लिए संयुक्त प्रतिक्रिया को सक्षम करेगा।
अब आपको कमेंट बॉक्स के माध्यम से यूएई, जॉर्डन और इजराइल तीनों देशों के बारे में जानकारी देनी है। इतना तो आप भी सर्च करके अगर आपको आता है तो आप बता नोट करिएगा, बताइएगा, और अगर नहीं आता है तो आप इसे सर्च करिएगा ताकि आपको भी नॉलेज हो। नेक्स्ट है कि रक्षा मंत्रालय ने रूस के साथ कितने हजार करोड़ रुपए के ए के दो दो सौ तीन असॉल्ट राइफल सौदे को मंजूरी दे दी है। इसका राइट आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन पांच हजार करोड़ रुपए। रक्षा मंत्रालय ने रूस के साथ पांच हजार करोड़ रुपए के ए के दो सौ तीन असॉल्ट राइफल सौदे को मंजूरी दे दी है। इस सौदे के तहत साढ़े सात लाख राइफलों का उत्पादन उत्तर प्रदेश के अमेठी की एक फैक्ट्री में होगा। यह भारतीय यह राइफल भारतीय सेना द्वारा कई दशकों से उपयोग में लाई जा रही इसॉन्स राइफल्स की जगह लेगी। भारतीय सेना के भारतीय सेना को 7.50 लाख ए के दो सौ तीन असॉल्ट राइफल की जरूरत है। इसॉन्स राइफल बिना मैगजीन और बेयोनेट के भी चार दशमलव एक पाँच किलोग्राम वजन की है, जबकि ए के दो सौ तीन का वजन तीन दशमलव आठ किलोग्राम है। इसांस राइफल की लंबाई 960 मिलीमीटर है, जबकि ए के दो सौ तीन की 705 मिलीमीटर इसकी लंबाई बताई गई है। तो इस क्वेश्चन में हमने रूस कंट्री के बारे में जाना। रूस जिसकी कैपिटल है मॉस्को, यहाँ की करेंसी है रूबल और राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, जो कि दिसंबर में भारत की यात्रा पर, आधिकारिक यात्रा पर आने वाले हैं। तो ये आज का यानी 25 नवंबर 2021 का currentaffairs क्वेश्चन का वीडियो था। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इस वीडियो का PDF आपको हमारे telegram channel success with Rai academy से मिल जाएगा, आप उसे वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें आपको आंसर भी ऑप्शंस के साथ दिए जाएंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।